नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। लास्ट टर्म पे हम लोगों ने नॉमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म और केमिस्ट्री के काफ़ी पार्ट करे थे। आज अपने Hydrocarbon में 2019 और 20 में जितने क्वेश्चन आए हैं उसको एक जगह क्रमबद्ध करके उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, बात करते हैं यहाँ पे, the major product, the major product of the following reaction, निम्नलिखित अभिक्रिया का मुख्य उत्पाद है। आपसे पहले भी बात हुई है कि हम लोग इर्द गिर्द की बात करेंगे, तो जब भी एल्कीन की रिएक्शन होती है, एक बार इसकी बात करते हैं, एक हल्का सा हिंट सुनो, C H two double bond C H two है या C H three C H double bond C H two, ठीक है। सिंपल अगर रिएक्शन करते हैं अपने C H three C H double bond C H two की, ठीक है, एच सी एल वगैरह के साथ रिएक्शन करते हैं एच सी एल, तो H plus C L minus, ये इधर प्लस और minus, C H three C H plus और सी एच थ्री, अब कौन अटैक करेगा, सी एल माइनस लग जाएगा। ये क्या बना, क्लासिकल कार्बोकैटायन। कौन सा कार्बोकैटायन बना, क्लासिकल। लेकिन जब इसी एल्कीन की reaction C H three C H double bond C H two, बात हम कनेक्ट कर रहे हैं इसको एनसीईआरटी से, बी are to के साथ रिएक्शन होती थी, B R two C C L four, तो ये इसमें C H three C H C H two और यहाँ क्या हो गया, बी आर प्लस बन गया। यहाँ क्या बना, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन। क्या बना, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन। अब यहां से आगे बी आर माइनस अटैक करता है, ठीक है। तो मुद्दा आता है कि नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन कब बनेगा। बेटा जनरली बात बोल रहे हैं, इसको ध्यान सुनना। जब कार्बोकैटायन के पास लोन पेयर हो तो जनरली क्या बनाएगा, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन, ठीक है, बात समझ गए। जैसे एच ओ सी एल वाली रिएक्शन करते हैं, H O minus C L plus, C L plus, C L के पास क्या है, लोन पेयर, तो क्या बनाता है, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन, ठीक है ना। नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन आते ही हमारे दिमाग में दो बातें तो कंफर्म चलेगी। पहला कि इसमें रीअरेंजमेंट नहीं होगा, ठीक है ना, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन में रीअरेंजमेंट नहीं होगा, ठीक है। तो इसके बारे में बात करते हैं, जो रिएक्शन है अपनी उस पर आते हैं।
ये है, तो ये बन गया बेंजीन है ये, और Br2 है, Br plus जब अटैक करेगा तो ये क्या होगा, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन। तो यहां पे ये हो गया, देखना इधर Br plus हो गया। अब अटैक कौन करेगा, Br minus भी अटैक कर सकता है, ETO minus भी, क्योंकि ये भी न्यूक्लियोफाइल है। लेकिन ETO minus क्या है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। करने को यहाँ Br Br भी लग सकते हैं, देख लो, लेकिन आगे क्या अटैक होगा, ETO minus. तो यहाँ क्या हो गया, OET, और यहाँ क्या हुआ, Br। यहाँ Br Br भी आता है, लेकिन वो ऑप्शन भी नहीं है और वो माइनस प्रोडक्ट होता, ठीक है ना। देख लो पहले इसको, Br plus non classical carbocation बनाया पहले, फिर क्या अटैक करा है, OET minus. ठीक है बेटा, सही है। तो आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, ये वाला फोर्थ आंसर हो, ठीक है। और बी आर बी आर वाला ऑप्शन में भी नहीं है, तो ये करेक्ट और उचित आंसर यही है। ठीक है, आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, which hydrogen in following compound is easily replaceable during bromination reaction in presence of light, homolytic fission, presence of light, presence of light की बात आ गई तो कौन सा फिशन हुआ, होमोलिटिक। और होमोलिटिक फिशन में इसके बारे में देख लो, C S three free radical बनेगा, C H two C H double bond C H two, और यहां खुद ही देखो इधर अल्फा बीटा गामा डेल्टा ये सब दे रखा है। यहां फ्री रेडिकल बना के देख लो, यहां बना के देख लो, यहां बना के देख लो, यहां बना के देख लो, जो फ्री रेडिकल अधिक स्टेबल होगा वही हाइड्रोजन रिप्लेस होगा। मतलब H हटा के हमें क्या बनाना है, फ्री रेडिकल। तो यहां पे C S three C S two C S three, हम तो यहां देखो बना ही दे रहे हैं direct C H double bond C H two. देखो डबल बॉन्ड के ठीक बगल में कार्बन से H हटा के हमने क्या बना दिया, फ्री रेडिकल। अब वहां पे क्या लगा दोगे, बी आर, जो भी कहा है ब्रोमिनेशन कह रहा है ना, तो वहीं B R two H two, यहीं क्या लगा दोगे, बी आर। कोई दिक्कत? तो कौन सा हाइड्रोजन रिप्लेस होगा, गामा वाला। गामा वाला ऑप्शन कौन सा है, गामा हाइड्रोजन। ठीक है, यहां पे और देखना आपको बात, जिससे मान लो ये है, B R two UV light, ये एनसीईआरटी में है, ठीक है। ये एच हटाते और यहाँ क्या बना देते, फ्री रेडिकल, तो सी एच टू और यहाँ क्या हो गया, फ्री रेडिकल। सही है, कर लोगे ना इसको डबल बॉन्ड, आराम आराम से क्वेश्चन, क्योंकि ये NEET वाले बच्चे भी ध्यान दो इसको कि बच्चे तुरंत ही रिपीट होगा अभी। ये सब क्वेश्चन ऐसे हैं कि सीधे रिपीट होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित मोनोनाइट्रीकरण अभिक्रिया में कौन सा मुख्य उत्पाद होगा? ठीक है, जब आप पढ़ते थे तो इसमें आठ दस रूल लिखाए जाते थे, सिंपल सी बात बोलते रहे। जनरली अगर बेंजीन रिंग पे एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो इलेक्ट्रोफाइल, सब ये रूल जनरली है, कहीं कहीं एक्सेप्शन हो सकते हैं। जब बेंजीन रिंग पे एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो कहां जाएगा, ऑर्थो और पैरा, पैरा मेजर। अगर डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो इलेक्ट्रोफाइल कहां जाएगा, मेटा। दो एक्टिवेटिंग ग्रुप है तो स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग के अकॉर्डिंग। अगर बेंजीन रिंग पे एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो एक्टिवेटिंग के, अनु, के अनुसार। बेंजीन रिंग पे कोई हेलोजन है, ये क्वेश्चन पूछता है कौन, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होने के बावजूद भी ऑर्थो पैरा, हेलोजन है तो वो कहां जाएगा, ऑर्थो पैरा। हेलोजन एक्टिवेटिंग है तो किसके अकॉर्डिंग जाएगा, एक्टिवेटिंग। रूल सब सुन लो बस ऐसे। हेलोजन डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है तो किसके अकॉर्डिंग, हेलोजन के। ठीक है, बोलो अगला। यहां पे देखो क्वेश्चन, ये दो बेंजीन रिंग है और ये कौन, हाँ जिस रिंग पे एक्टिवेट होगा उसी रिंग पे आपको इलेक्ट्रोफाइल का अटैक कराना है, जिस रिंग पे एक्टिवेट होगा उसी रिंग पे। अब ये देखो, ये दो बेंजीन रिंग तुम्हें दिख रहे हैं। अब ये क्वेश्चन कईयों फॉर्म में आए हैं, ये JEE में पहले भी आया है, इस फॉर्म में आया है, एन एच सी ओ, ये तो दो बेंजीन रिंग एक्टिवेट कौन सा कर रहा है ये, तो इसी का अर्थ है, यहां ब्लॉक कर दिया था उसमें। ठीक है, तो बात पहले पूरा रूल सुन गए। अब दो रिंग है, कौन एक इसमें कुछ कौन सा रिंग एक्टिवेट हो रहा है, यहां पे क्या है, लोन पेयर, तो यही रिंग एक्टिवेट होगी, एक्टिवेट होगी तो इसी के ऑर्थो पैरा पे जाएगा। हमें मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा, पैरा, बिल्कुल सही। तो ये ऑर्थो, ये मेटा और ये पैरा। नाइट्रीकरण, nitration, H N O three plus H two S O four, ठीक है, O H N O two H plus O H two plus N O two minus H two O, क्या हो गया, एन ओ टू प्लस।
इलेक्ट्रोफाइल क्या हुआ नाइट्रेशन के लिए? नाइट्रेशन, इसके बारे में सब चीज बात सुन लो। Concentrate H N O three plus H two S O four को क्या कहते हैं? नाइट्रेटिंग मिक्सर। हर बात को पहले सुनो। H N O three act as a base, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि नाइट्रेशन में एच एन ओ थ्री किसकी तरह काम करेगा, किसकी तरह करेगा? Base. H two S O four acid. इसमें इलेक्ट्रोफाइल क्या अटैक होगा? एन ओ टू प्लस। अब क्वेश्चन के बारे में तो इसके कहां जाएगा? ऑर्थो और पैरा पे। ये है आंसर। NO2 सीधे कहां लगाएंगे? अब अपने ये तो इसलिए बता रहे हैं कि एक हल्का सा रिवीजन हो जाए। तुम्हें तुरंत देखना दो बेंजीन है, एक्टिवेट किस पे हो रहा है? इस वाले पे, इसी के ऑर्थो पैरा पे जाना है। पैरा क्या होगा आपका? मेजर प्रोडक्ट। ठीक है बेटा, कर लोगे? नेक्स्ट आ जाओ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इधर देखो एच बी आर, ठीक है, तो यहां एच बी आर पहले कहां अटैक करेगा बोलो? बिल्कुल सही, डबल बॉन्ड पे। तो ये हो गया आपका, ठीक, यहां है Cl और यहां क्या बनेगा? प्लस। बोलो, तो ये H plus और ये माइनस, तो ये इस पर H plus चला जाएगा, यहां प्लस और यहां माइनस, प्लस इस पर चला गया। ठीक है, अब ये बात हो गई। अब क्या अटैक करेगा इसी पे? Br minus, बोलो, ठीक है ना। अब क्या दिया है? अल्कोहलिक KOH, एक ही साइड में लिख दे रहे हैं, एक ही लाइन में अल्कोहलिक KOH है, ठीक है। तो HBr यहां से और ये HCl एक ही साथ निकाल दे रहे हैं दोनों, तो ये क्या हो गया? डबल बॉन्ड, ये और ये, बोलो। अब इसमें एक और चीज आ जाएगी, कीटो फॉर्म है, क्या हो जाएगा? टॉटोमराइजेशन, तो क्या बन गया? इनॉल। देख लो पहले क्वेश्चन पे आ जाओ, मूल पूरा एक साथ देख लो। यहां एक छोटी सी बात है, कई बच्चे कहते हैं कभी सर Cl इलेक्ट्रॉन देता है नहीं। यहां देखो, जस्ट डबल बॉन्ड से होता तो रिएक्शन करने के दौरान वो इलेक्ट्रॉन देता Cl, लेकिन यहां ये तो ये C H two C L electron खींचेगा, ऐसे मूव कर गया प्लस और माइनस, प्लस माइनस के पास, यहां प्लस बन गया, बी आर माइनस है। अल्कोहलिक KOH का काम S C L H B R निकालना हो गया, टोटोमराइज कर दिया, क्या बन गया? फिनॉल। कौन सा आंसर है फिनॉल वाला? थर्ड। आंसर कौन सा हो गया? थर्ड। पहले देख लिया, मिटा रहे हैं, आंसर कौन सा हो गया? थर्ड।
बोलो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसको हम ऐसे बना के लिख देते हैं। ये है, ठीक है, यही क्वेश्चन है। चले आगे, अब इसको हम रफ वर्क लेते हैं। किसके साथ रिएक्शन है देखना एक बार, HCl के साथ है। ठीक है, HCl के साथ ही रिएक्शन है। अब आ जाओ बेटा, प्लस और ये minus, hmm, H plus C L minus, ठीक है, C S three C S three plus, ठीक है। अब यहाँ C L minus C S three C S three C L. अब यहाँ जो मुद्दे की बात है, अच्छे बच्चों के में बीच में जो दिक्कत आती है कि सर पांच रिंग से कार्बोकैटायन होता है तो वो रिंग खुलती है, लेकिन देखना बेटा यहाँ पे, यहाँ पे थ्री डिग्री है और वो भी कैसा है, तीन तीन छः एक सात अल्फा हाइड्रोजन लिए हुए। अगर इसको रिंग हम खोल ही देते हैं, रिंग खोल देते हैं तो देखना यह इस टाइप की कोई सिचुएशन बनेगी। हम तुम्हें ऑप्शन भी दिखा रहे हैं साथ, इस टाइप की कोई सिचुएशन बनेगी, ठीक है ना। और यहाँ कैसे कार्बोकैटायन है, टू डिग्री, ये लेस स्टेबल है। क्या है ये, लेस स्टेबल है। तो इसमें ऑप्शन भी है, अधिक मेजर प्रोडक्ट कौन होगा, ये, ठीक है ना। अरे बोलो, क्योंकि यहाँ टू डिग्री है, ठीक है। तो अपने मूल पे आ जाते हैं, क्वेश्चन पे। ये सब पूरा देख लिया पहले, देख लिया ना। अब देखो आंसर इसमें कौन सा है, ये है सेकंड। आंसर कौन सा है, सेकंड। देख लो, ये तो सिंपल वैसे नहीं होगा। ये रिंग खुली है लेकिन क्या है, लेस स्टेबल। ये रिंग खुली है लेकिन क्या है, लेस स्टेबल। ये मोर स्टेबल है, सेकंड। ठीक है बेटा, देखो इसको हमने डबल बॉन्ड घुमाया, प्लस माइनस, प्लस कहाँ गया, माइनस के पास। फिर देखा गया कि तीन तीन छः एक सात अल्फा हाइड्रोजन है, थ्री डिग्री है, तो रिंग इसमें नहीं खुली, क्योंकि रिंग खोल रहे थे तो उतना स्टेबल कार्बोकैटायन नहीं बन रहा था। देख लिया क्वेश्चन। नेक्स्ट, ये भी शानदार क्वेश्चन है। एल्कोहलिक KOH का काम क्या होता है? एल्कोहलिक KOH HBr। एक बार ध्यान से गाइड वाइड में थोड़ा सा गड़बड़ दिया होता है कि दो एल्कोहलिक KOH है, एक बार एल्कोहलिक KOH जैसे मान लो ये है तो C H three C H two C H double bond C H two C H double bond C H B R. एक बार एल्कोहलिक KOH का आपने प्रयोग कर दिया, HBr निकल गया। अब उससे स्ट्रॉन्ग जैसे क्या है, ये sp3 है, ये क्या आ गया sp2, sp2 हुआ। तो अब उससे एल्कोहलिक KOH से स्ट्रॉन्ग बेस हमें चाहिए, तो फिर यहां क्या कर दिया NaNH2, CH3 CH2 C triple bond CH, HBr निकाल दिया, ठीक है। हाँ, फिर अगर NaNH2 दिया जाए बेटा तो क्या होगा? ये तो हमारा हो गया क्वेश्चन, आंसर कौन सा हो गया? ये हो गया, ये तो हो गया आंसर। लेकिन फिर अगर जो हो गया ना आंसर, ये तो हो गया आंसर। अगर इससे आगे देखो, ये भी फेमस आने को ये आ सकता है, इसलिए NaNH2 फिर आ जाए तो क्या कर दोगे? CH3 CH2 C triple bond C Na, और फिर आगे दे दिया जाए CH3Cl तो NaCl निकल गया है। फिर आगे Lindlar catalyst Na liquid NH3, कुछ ऐसी बातें कर ले। जैसे मान लो फिर दे दिया, हेलो इधर देखो, फिर मान लो दे दिया CH3Cl, तो ये बन गया CH3 CH2 C triple bond C CH3। अब दे दिया NaNH2, मजा आ जाएगा क्वेश्चन का। क्या बनेगा? Trans alkene. क्या बनेगा? Trans alkene. तो क्वेश्चन तो हमारा यहीं खत्म हुआ, लेकिन हमने एक हिंट दिया क्योंकि ये भी एनटीए का फेवरेट मैटर है, तो ऐसी भी चीजें आ सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन देखो, which of the following alkene when treated with HCl yield majorly an anti Markovnikov product. Markovnikov, anti Markovnikov जानते हो। निगेटिव मार्कोनिकॉफ क्या होगा? Negative part attack where less number of hydrogen across double और ट्रिपल बॉन्ड, और एंटी मार्कोनिकॉफ उसी का उल्टा। तो रिएक्शन को आराम आराम से लिखो। देखो ये है CF3, क्या है? CF3, CH double bond CH2, किसके साथ रिएक्शन कराओ? किसी के साथ, HCl के साथ दिया है, ठीक है। अब CF3 क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन खींचेगा कि देगा? खींचेगा, तो ये इधर मूव कर गया, जो देता है उस पर प्लस, जो लेगा उस पर माइनस। प्रोडक्ट क्या बना बेटा?
C F three C S two C S two C L. बोलो सही है। नेक्स्ट थर्ड वाला क्वेश्चन देखो, सेकंड वाला, थर्ड देख लो, N H two C H double bond C H two, double bond के साथ क्या अटैच है बाबू, बोलो क्या अटैच है, लोन पेयर, तो ये इसको देगा, तो प्लस और ये माइनस, प्लस और ये minus, N H two C H C L और यहां क्या हो गया सी एच थ्री। ठीक है, इसको यहीं कर दे रहे हैं, देखो एच सी एल प्लस और माइनस, डबल बॉन्ड के साथ क्या अटैच है, लोन पेयर, तो ये धक्का देगा, प्लस और ये माइनस, तो ये हो गया C S three O C H C L C S three. ठीक है, इसके बारे में देखो, सी एल देगा कहा ना अभी, प्लस और ये माइनस, डबल बॉन्ड के साथ सी एल अटैच होगा तो देगा एच सी एल के साथ H C L C L C H C L C S three. अब हमें क्या चाहिए, अब देख लो पहले प्रोडक्ट सबके लिख दिए हमने। निगेटिव पार्ट डबल बॉन्ड के क्रॉस वहां जाए जाए हाइड्रोजन के नंबर कम होगा तो वो तो होगा मार्कोनिकॉफ, अदरवाइज क्या होगा एंटी मार्कोनिकॉफ। तो ये है एंटी मार्कोनिकॉफ। निगेटिव पार्ट जो Cl है प्लस और माइनस वहां जा रहा है डबल बॉन्ड के जहां हाइड्रोजन अधिक है, तो ये हो गया एंटी मार्कोनिकॉफ, ए एम के आर। ठीक है ना, ये क्या है एम के आर, ये भी दोनों क्या है एम के आर, मार्कोनिकॉफ रूल। तो आंसर कौन सा हुआ, फर्स्ट। कौन सा आंसर हो बेटा, फर्स्ट। ठीक है, सही है। अगला चलो, शानदार क्वेश्चन। चलो अब यहां एक बात करते हैं इसको, चाहे चलो इधर टर्सी ब्यूटॉक्साइड Cl है, क्या बन जाएगा, पहला इसका यूज किया हमने टर्सी ब्यूटॉक्साइड, ये है, ये है, ये, बोलो क्या बन गया आपका, एल्कीन बना। अब कंसंट्रेट H two S O four, यहां खेल देखना, H plus use कर रहे हैं, ये ये हुआ, एक बार प्लस यहां बना, दोनों जगह हम बना के देख रहे हैं, और एक बार गौर करना बेटा, बहुत शानदार चीज है, यहीं पे प्लस यहां बना, सही है ना भाई। अब देखो, एक बहुत पहले नोट लिखवा के अपने रखते थे कि सी डबल बॉन्ड ओ के बगल में प्लस चार्ज रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज नहीं होगा। सी डबल बॉन्ड ओ से जो प्लस चार्ज अटैच होता है बगल में, वो रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा साहब? क्योंकि जैसे रेजोनेंस बनाओगे मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, जिससे कंपाउंड क्या हो जाएगा, लेस स्टेबल। तो ये डबल बॉन्ड है यहाँ पे ना, यहाँ डबल बॉन्ड है और इसमें यहाँ डबल बॉन्ड है, तो सीयू के बगल में प्लस चार्ज ये उतना अच्छा स्टेबल नहीं होगा, लेस स्टेबल, और ये क्या होगा, मोर स्टेबल। तो इसी का आगे कंटिन्यू करते हैं, कितने रिंग बन जाएगी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। कितने रिंग बन गई, सिक्स की। ये तो अपनी जगह पे ही रहा, देख लो रिंग ऐसे गिन लो, देखो वन टू थ्री फोर फाइव और एक प्लस माइनस क्या हो जाएगी, सिक्स मेंबर की रिंग बन जाएगी। कौन सा हो जाएगा आंसर, देखो सेकंड। एट का आंसर क्या होगा, सेकंड। बोलो सही है बेटा, देख लो आराम से। हमें कॉन्सेप्ट कहां पे है, हर बच्चा जो भी आप कोचिंग वगैरह करता है सबको ये पता है, कॉन्सेप्ट यहां पे थोड़ा सा है कि सीओ इसको क्यों नहीं लिया सर। कई बच्चे दिमाग में कि sir C double bond O के बगल में प्लस चार्ज है, रेजोनेंस ना बेटा, जैसे रेजोनेंस बनाओगे इस, ये इधर देगा, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, जिससे रेजोनेंस से लेस स्टेबलाइज, इसलिए सीओ का क्या लेते हैं, minus I, minus I carbocation की स्टेबिलिटी को क्या करेगा, कम करेगा। नेक्स्ट आ जाओ, सिंपल सा question, simple Markovnikov D plus Cl minus, negative charge है, कहां अटैक करेगा, where less number of hydrogen, तो क्या बन जाएगा यहां, C S three C C L double bond C H D. बोलो बेटा सही है। अब किसके साथ रिएक्शन होगी? D I, D plus I minus. Markovnikov rule simple से लगाओ, negative part double bond triple bond के रिस्पेक्ट में वहाँ अटैक करेगा जहाँ हाइड्रोजन कम होगा, तो डी प्लस सीधे लग गया C S three C L I C H D two. बोलो ठीक है, तो आंसर क्या हुआ? C S three C I C L C H D two. ठीक है, C S three C I C L C H D two, कोई दिक्कत? वेरी गुड, समझ गए। तो आंसर कौन सा हो गया? फोर। ठीक है, नेक्स्ट चलें। निम्नलिखित यौगिक में एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन्स नहीं, ठीक है। The increasing order of reactivity of the following compound toward aromatic electrophilic substitution reaction. Aromatic electrophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction directly proportional to activating group. Electrophilic substitution reaction is directly proportional to activating group. ठीक है, जिसमें अच्छा एक्टिवेटिंग ग्रुप होगा, सबसे अच्छा एक्टिवेटिंग ग्रुप ये है, फिर ये है, ये डीएक्टिवेटिंग लास्ट में, उससे पहले ये, तो सबसे अधिक कौन हो जाएगा? बी। बी के बाद सी, सी के बाद ए, फिर D, B C A D. Tenth का क्या होगा बेटा? सही है, और वो लाइन लिख लो, लाइन कौन सी? Electrophilic, electrophilic substitution directly proportional to activating group. और एक ये वाली चीज याद है, C six H six equal to C six D six equal to C six T six, nitration और हेलोजनेशन के लिए, और सल्फोनेशन में ये अधिक, फिर ये, फिर ये। ये बात हमें तुम्हें एक रिकॉल कराई। देखो, जो बहुत तेज बच्चा है उसने तो ये सब पहले ही कर लिया, एवरेज बच्चा, नॉर्मल बच्चा, उसके लिए ये सब बारे में बार बार, और ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देखना, अगला फिर क्वेश्चन वही आएगा कि ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक, तो बहुत फेमस चीजें हैं, तो फेमस को ही कर लो तो हमारा काम अच्छे से हो जाएगा, समझ गए। JEE मेन में 95% परसेंटाइल से ऊपर, और NEET का मैटर तो इससे रिपीट होगा, NEET में भी इसमें खूब बार क्वेश्चन आए हुए हैं, खूब बार बेटा।
भरोसा करके देखो, ये कई बार ये क्वेश्चन आते हैं इस टाइप से, इसलिए हमने एक बार और लिख दिया। ठीक है, नेक्स्ट चलें। हाँ, सल्फोनेशन में इसमें चेंज हो जाता है, ये फिर ये फिर ये। नेक्स्ट, फिर देखो, कह रहे थे ना क्या आया होगा जरूर, क्योंकि आया था ये। The increasing order of reactivity of the following compound towards electrophilic aromatic substitution. Electrophilic aromatic substitution, ये क्या करेगा? एक्टिवेट। ये सीओ ग्रुप, सीओ क्या करता है? डीएक्टिवेटिंग। तो सबसे अधिक टू, फिर वन, और लास्ट में क्या आ गया? थ्री। तो टू वन थ्री। फिर वो बात लिख देना, electrophilic aromatic substitution is directly proportional to activating group. ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप लास्ट में आ गया। ठीक है, नेक्स्ट चलें। बहुत से सिंपल सा, लेकिन एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है इसमें। कॉन्सेप्ट क्या देखना है बता रहा है। टर्सरी ब्यूटॉक्साइड क्या करेगा? एच बी आर निकालेगा। अब एच बी आर निकालेगा तो बच्चों दो जगह से एच बी आर निकल सकता है। बी आर तो यहाँ एक बार एच यहां से निकल सकता है, यहां से भी निकल सकता है। लेकिन तुम गौर से देखो कि यहां एसिडिक हाइड्रोजन कहां पे है। गौर से देखो कि यहां एसिडिक हाइड्रोजन कहां पे है, तो ये है, ये तो है। तो यहां जब निकालोगे तो ये, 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 बोलो। अब O three M E two S reductive ozonolysis, कौन सी? रिडक्टिव ओजोनोलिसिस। जिन बच्चों के पास कॉपी होगी ध्यान, सभी ये बातें सब करी गई हैं। तो डबल बॉन्ड तोड़ दो और क्या लगा दो, O three M E two S लिखा हो या O three Z N H two O लिखा हो, डबल बॉन्ड काट दो, ओ लगा दो, तो क्या बन गया? C H O C H O plus C H two C H two C H two C H O C H O. ठीक है, कौन सा आंसर हुआ? फर्स्ट। बोलो, चलो नेक्स्ट। सिंपल सी बात, but two ene on reaction with alkaline K N O four at bit temperature followed by acidification will gives.
मतलब जानते हो क्या कह रहा है, ऑक्सीडेशन करना आपको। KMnO4 में बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, तो इस बात को हम फिर यहां बोल दे रहे हैं। एल्कलाइन KMnO4 हो मींस बेयर रिएजेंट हो, तो वहां डबल बॉन्ड के क्रॉस क्या लगाते हैं, सिस डायोल, ठीक है। और KMnO4 acidification कह दिया ना, तो आपको सिंपल उसको but two ene C H three C H double bond C H C H, मतलब ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कर दो सीधे कि डबल बॉन्ड तोड़ो, ओ लगाओ, अगर एल्डिहाइड है तो उसको किसमें चेंज कर दोगे, एसिड। याद आ रही बातें? KMnO4 के साथ एक लाइन ही बस लिखाते थे अपने कि डबल बॉन्ड तोड़ दो, ओ लगा दो, अगर एल्डिहाइड बन रहा है तो उसको किसमें चेंज कर दो, एसिड। कीटोन है तो उसको टच नहीं करोगे। तो KMnO4 है तो दोनों एल्डिहाइड बन गया, C H three C H O C H three C H O. ये तो तरीका बता रहे हैं तुम्हें, डायरेक्ट इसको इसको दोनों में क्या डालना है, OH, फिर ऑक्सीडाइज कर दिया, क्या बन गया, C H three C O H C H three C O O H. है कोई answer? Two molecule of C H three C O H. बोलो, ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। सिंपल सी बात ये भी है, Cl2 water, तो ये हो गया HOCl। कई बार क्वेश्चन ये IT में आया हुआ है कि HOCl कैसे डिसोसिएट होगा, कौन पहले अटैक करेगा, कौन बाद में अटैक करेगा, तो उसकी बात सुनो, HO minus Cl plus, कौन अटैक करेगा पहले, Cl plus, और कैसा कार्बोकैटायन बनेगा, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन। तो ये बन गया C H three C H C H two C L plus. हाँ ध्यान सुनो, नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन कब बनेगा, जब कार्बोकैटायन जो अटैक कर रहा है उसके पास क्या हो, लोन पेयर हो। और हमने हाँ एक चीज वहां कि रीअरेंजमेंट नहीं होगा और एडिशन जो होगा वो कैसा होगा, एंटी। तो यहां क्या हो जाएगा, OH माइनस, ठीक है ना। अब यहाँ एंटी वाला ऑप्शन नहीं दे रखा तो कौन सा बनाएंगे, यही वाला। तो सीधे हम क्या कर देंगे, HOCl minus plus Markovnikov लगा दो, C H O H C H two C L. ये तो पूरी प्रॉपर मैकेनिज्म बताई और ये सीधे डायरेक्ट आपका काम इसी से हो जाएगा। तो आंसर क्या हो गया, थर्ड। ठीक है, पहले कौन अटैक कर रहा है इसमें, ये भी पूछा हुआ है, Cl plus, इसमें कोई रीअरेंजमेंट, नो रीअरेंजमेंट बेटा।
फिफ्टीन, निम्न अभिक्रिया पर विचार कीजिए, निम्न अभिक्रिया पर विचार कीजिए। तो देखो क्या लिखा है, निम्न अभिक्रिया विचार कीजिए। यहां पे A है Ag2O, ठीक है, और Hg plus two, हाँ बहुत सही, Hg plus two H two S O four, ये ना। तो यहां देखो इधर, ये करने का मतलब है क्या होना चाहिए, टर्मिनल एल्काइन। ये होने का मतलब है क्या होना चाहिए, टर्मिनल एल्काइन, ठीक है ना, टर्मिनल एल्काइन है, ठीक है। और ये रिएक्शन का मतलब भी क्या है, एल्काइन, ठीक है। अब टर्मिनल एल्काइन में दो ऑप्शन है, कौन कौन से बेटा, तीन ऑप्शन है, एक दो तीन, इससे काम नहीं होगा। हाँ, अब टर्मिनल एल्काइन दो ही ऑप्शन है, ये आ गया, ये दो ऑप्शन है। अब हमें दोनों को उठा के करना पड़ेगा काम पूरा। पहले तो H C triple bond C H कोई बच्चा लेता है, देखो इधर H C triple bond C H ले लिया सपोज करो किसी बच्चे ने, H G plus two dilute H two S O four, C H two double bond C H O H, tautomerize, क्या हुआ, C H three C H O, N A B H four, C H three C H two O H, Z N C L two concentrate H C L, Lucas test याद है, Lucas test three degree two degree one degree, ये दो से तीन सेकंड में पांच से दस मिनट, और ये जनरली आधा घंटा या देता ही नहीं है। तो यहां तो क्या है वन डिग्री अल्कोहल, तो यहां फाइव मिनट में टर्बिडिटी नहीं आएगी, तो ये ऑप्शन तो हो गया कैंसिल। अब लेते हैं C S three C triple bond C H, ठीक है, ऑप्शन कट करना आपको। यहां C S three C O H double bond C H two, tautomerize क्या बन गया, C S three C O C H three, N A B H four C S three C H O H C S three, Z N C L two का फाइव मिनट में टेस्ट दे देगा, क्योंकि क्या है टू डिग्री एल्कोहल, कौन सा अल्कोहल है, टू डिग्री अल्कोहल है, ठीक है ना। तो टू डिग्री अल्कोहल पांच से दस मिनट में टर्बिडिटी दे देगा, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो गया बेटा, सेकंड। इसके लिए टर्मिनल एल्काइन और ये दोनों ऑप्शन हमने चेक कर लिया, सही है। ये रिएक्शन कौन सी है, खुसरोव रिएक्शन। कौन सा एडिशन हुआ, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक है बेटा। नेक्स्ट, बहुत शानदार क्वेश्चन ये भी, देखो ये है A L C L three, A L C L four minus निकल गया, प्लस चार। अब यहां बात आ गई, देखो यहां थोड़ी सेंट, अगर ये होता यही काम तो वन डिग्री से हम टू डिग्री में रीअरेंजमेंट नहीं करते। क्लियर करना बात, बहुत बढ़िया चीज है। वन डिग्री से थ्री डिग्री में रियर, टू डिग्री में रीअरेंजमेंट नहीं करते, लेकिन यहां क्या दे रखा है देखो थ्री डिग्री, इसलिए यहां रीअरेंजमेंट होगा। ओ सी एस थ्री एक दो तीन, एक दो तीन चार और एक प्लस माइनस पांच, तो यहां क्या हो गया ओ सी एस थ्री, देख लो कौन सा है, यही है सेकंड वाला। सिक्सटीन का क्या है सेकंड, बोलो देख लो बेटा, सही है। इसमें वन डिग्री है, थ्री डिग्री में री, अगर यही टू डिग्री होता तो रीअरेंजमेंट नहीं करते। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, समझ गए बात। तो आंसर इसमें क्या हो गया सेकंड। वन डिग्री कार्बोकैटायन किसमें ले गए, थ्री डिग्री में, बोलो ठीक है। नेक्स्ट, और कोई ऑप्शन उसके सुटेबल नहीं है इसमें जो है वही। Next, among the following aromatic compound which one of the following lowest melting point। अच्छा ये डाटा वाइज मैटर है। Mu naught equal to zero, mu naught equal to zero, mu naught equal to zero. यहाँ क्या है म्यू जीरो है, क्या है नॉन पोलर, ठीक है ना, वीक वॉन्डरवाल फोर्स, इसलिए इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा। डाटा वाइज है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लिख दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बात आती है, अब कौन सा सेट्सअप प्रोडक्ट नहीं देगा। सेट्सअप मतलब डबल बॉन्ड के cross more alkyl, more alkyl group, वो होता है सेट्सअप। तो इसमें कह रहा है जो नहीं देता है, सुन लो इधर, जनरली रिएक्टेंट पे माइनस आई, जैसे ये है यहाँ पे माइनस आई हो और जो रिएजेंट हो वो बल्कि ग्रुप हो, यहाँ पे कोई ऐसे टर्सरी ब्यूटॉक्साइड ये ना हो, सिंपल कोई Cl ही है और यहाँ टर्सरी ब्यूटॉक्साइड वगैरह दे रखा हो, Br हो, टर्सरी ब्यूटॉक्साइड वगैरह दे रखा हो, तो एसिडिक हाइड्रोजन लेगा और ये इसको देगा, Cl क्या हो जाएगा बाहर, और वो क्या बना लेगा, हॉफमन प्रोडक्ट। तो देखते हैं किसमें है ऐसा। देखो सिंपल हेलोजन है और यहां क्या है, टर्सरी ब्यूटॉक्साइड, ठीक है, सी सी एस थ्री ये लिख देना, तो C S three whole twice C H, ठीक है ना, हम्म, ऐसे लिख देते हैं C S three C H C S three C H B R C H three, ठीक है ना, और यहां दे रखा है C S three C C S three C S three, सही कर लेना इसको, है ओ माइनस के प्लस। तो एसिडिक हाइड्रोजन यहां से निकाला, ये एसिडिक हाइड्रोजन निकाला, इसने इसको दिया और ये बाहर, तो यहाँ जो प्रोडक्ट होगा सी एस थ्री, रीअरेंजमेंट का सवाल ही नहीं है, C S three C H double bond C H two, तो इसमें सेटजा प्रोडक्ट नहीं बनेगा, कौन सा बनेगा, हॉफमान। तो आंसर क्या हो जाएगा, ओनली सी। ये कौन सा है, सेकेंड आंसर, देख लो। अगर वहीं सुनो इधर, इसकी हिंट एक बात और सुन लो, ये तो हो गया, ये ऐसा भी होता ना C S three C S two C H F, ये भी आ सकता है भाई। JEE Main के बच्चों, NEET के बच्चों ध्यान से सुन लो, यहाँ एल्कोहलिक के ओ एच है तो यहाँ भी एसिडिक हाइड्रोजन निकालोगे, C S two C H F C H two minus, इसने इसको दिया, ये बाहर, C S three C H two C H double bond C H two, ठीक है, देख लो। तो इससे भी क्या बना, हॉफमान प्रोडक्ट। और एन आर थ्री प्लस वाला क्वाटरनरी अमोनियम वाला जानते ही हो। Next उन्नीस number question, consider the following reaction. ये कह रहे हैं consider following reaction, which of the, कौन सा संभव है कौन सा नहीं संभव है, सीधे बहुत सिंपल सा है। अच्छा एक चीज बताओ, बेंजीन से या डबल बॉन्ड से डायरेक्ट सीएल है तो उसको निकाल सकते हैं? इसको निकाल ही नहीं सकते। ये शानदार है क्वेश्चन एनसीईआरटी भाई, ये भी निकाल नहीं सकते क्योंकि डबल बॉन्ड से सीधे अटैच है, तो ये दोनों तो नहीं होंगी। इन्हीं रिएक्शनों को करना है अपने, ये सीधे इन्हीं कर लेते हैं। बेंजीन है C L two A L C L three, देख लो इसी को हम कर दे रहे हैं। बेंजीन है, एक्सिस में सी एल टू होगी, A L C L three, ठीक है ना। तो यहाँ देखो ये घुमा दिया, प्लस और ये minus C L two plus A L C L three C L plus plus A L C L four minus minus H plus. ऐसे कितनी बार करेंगे? सिक्स टाइम। कितनी बार? सिक्स टाइम्स। एक बार तो हो गई, फाइव टाइम्स और करोगे तो बेंजीन और सब में क्या लग गया? सी एल, ठीक है। और यही क्वेश्चन ध्यान सुन लो, ये तो आ गया, अगला और आ सकता है। C L two H nu हो तो यहां पे क्या हो जाएगा? ट्रिपल सिक्स बनता है, ठीक। एक ये रिएक्शन ये हो गई, तो ये वाली मैटर सही है, ये वाला मामला सही। देखो एक्सिस लिखा है उसने, देख रहे हो ना, एक्सिस में लिख रखा है, ठीक। ये वाली रिएक्शन कर लेते हैं, D C S two double bond C H C H two C L, benzene है, C S two double bond C H C H two C L A L C L three, ये क्या हो गया? C H two double bond C H C H two plus, और ये सीधे किस पे अटैच हो जाएगा? बेंजीन पे। क्या बन गया? Benzene C S two C H double bond C H two. देख लो, सही है, बोलो, ठीक है। इतनी बात में कोई लफड़ा? तो क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन ये है, कौन सा सही होगा? तो ए तो नहीं सही है, सी नहीं सही है, ठीक है ना, बी और डी, बी और डी कहाँ पे है? फोर्थ नंबर। बोलो बेटा, बी और डी कहाँ पे है? Fourth number. इस क्वेश्चन क्लियर समझ गए? याद वही एनसीईआरटी के इर्द गिर्द बात करें तो बेंजीन की सी एल टू के साथ एच न्यू के प्रेजेंस में, तो उसमें क्या बनेगा? ट्रिपल सिक्स। उसमें क्या बनेगा? ट्रिपल सिक्स। कर लोगे? हाँ, तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की, ठीक है। The major product A and B in the following reaction are, निम्न प्रक्रिया में उत-, मुख्य उत्पाद ए तथा बी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इसके बारे में देखते हैं।
सी एन, ठीक है ना, peroxide R two O two, ठीक है। ये जो चीज एक्सप्लेन होती है ये पुश पुल मैकेनिज्म से होती है। तो यहाँ जो फ्री रेडिकल बनेगा कौन सा अधिक स्टेबल होगा, ये वाला, किससे, बाय पुश पुल मैकेनिज्म, ठीक है। अब आगे रिएक्शन कर रहा है ये एल्कीन के साथ, किसके साथ, एल्कीन के साथ। इसको मिटा देते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसको एक बार लिख देते हैं ऐसे, सी एन ये है, यहाँ peroxide R two O two heat, ठीक है ना। ये बना किससे, पुश पुल मैकेनिज्म से, माइनस आई माइनस एम। अब आगे रिएक्शन कह रहा है एल्कीन की, one two three four five. अब देखो इधर, ठीक है, ये एल्कीन की रिएक्शन कर रहा है। अब एल्कीन की रिएक्शन जब इसमें परऑक्साइड वाली बात होगी तो ये कौन सी होगी देखना इधर, इसको हम, इसका फ्री रेडिकल कहाँ स्टेबल बनेगा, देखो यहाँ बनाया तो यहाँ पे कितने, three to five alpha hydrogen, और यहाँ बनाया, अगर यहाँ बनाया तो कितने अल्फा हाइड्रोजन, टू अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, समझ गया। अगर यहाँ फ्री रेडिकल बनाया तो टू अल्फा हाइड्रोजन, और यहाँ फ्री रेडिकल बनाया तो कितने, फाइव अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है, ये बात पकड़ पाए। तो जिसका जो फ्री रेडिकल अधिक स्टेबल है उसी के दूसरा वाला अटैक करेगा, ठीक है ना। तो इस पर जो अटैक करने वाला होगा ये कौन सा वाला होगा, वन टू थ्री, और यहाँ होगा फ्री रेडिकल, यही इस पर अटैक हो जाएगा, बोलो, ठीक है ना। तो ये वाला फ्री रेडिकल अधिक, क्योंकि ये स्टेबल बनेगा यहाँ पे। अरे बात समझ रहे हो उसको, जैसे जब वो अटैक कराएंगे तो ये फ्री, ये अटैक कराएंगे तो ये फ्री रेडिकल क्या होगा, अधिक स्टेबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये, ये तो होगा सी एन, ये ऐसे कितने bond, one two three four five, one two three four five. इसमें वन टू थ्री फोर में दो ऑप्शन तो इस टाइप के हैं, ठीक है, ये तो वैसे भी कैंसिल है, बोलो, ये तो वैसे भी कैंसिल है, ये वाली बात हो गई। अब देखो कहाँ फाइव कार्बन सीधा है, देखो वहीं पे कॉन्सेप्ट लगाया इसने कि ये वाला, ये वाला अटैच होगा कि ये वाला, तो वो चीज ये अधिक फ्री रेडिकल स्टेबल है इसलिए अटैच कौन सा होगा, ये वाला। तो कितने कार्बन देखो one two three four five, यहां भी one two three four five, इसलिए आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। बहुत शानदार कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। ये तो हो गया भाई पुश पुल मैकेनिज्म से। अब ये अटैक होगा, ये जब अटैक करेगा तो यहां फ्री रेडिकल अधिक स्टेबल, तो ये वाला, वो वाला फ्री रेडिकल है ये। अब उसके साथ क्या आ जाएगा, जो यहां बचा है क्या आ जाएगा, एच फ्री रेडिकल, ठीक है ना। तो हमने डायरेक्ट लिख दिया भाई, ये अटैक कर लेगा, अटैक कर लिया, यहां फ्री रेडिकल है, यहां क्या आ जाएगा, एच, ठीक है, यहां क्या आ जाएगा, एच, सही है, फ्री रेडिकल बनेगा लेकिन वहां क्या आ जाएगा, एच फ्री रेडिकल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। An unsaturated hydrocarbon X absorb two hydrogen molecule on catalytic hydrogenation and also give the following reaction. ठीक है, X है, ओजोनोलिसिस किया है, कौन सी ओजोनोलिसिस है, रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, फिर आगे क्या है, टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्शन है, ठीक है। इसके लिए हम सबसे अच्छा और क्या बनेगा ऐसा करने पर, थ्री ऑक्सोहेक्सेन डाई कार्बोक्सिलिक एसिड। तो हम तो कहेंगे बेटा इसमें ऑप्शन में चले जाओ आप, और ऑप्शन में जो प्रोसीजर दे रखा है उसको कर लो। जैसे ये है पहला, ठीक है, यहां कर दिया O three Z N H two O, O three Z N H two O, क्या करोगे, डबल बॉन्ड तोड़ो और क्या लगा दो, O, तो यहां तोड़ दिया ओ ओ, यहां तोड़ दिया ओ ओ, ठीक है, तो ये हो गया आपका ओ और ये हो गया C H O, C H O, और वो सी एच टू ओ बाहर। अब इसकी Tollens agent, Tollens reagent ketone को कोई टच नहीं करेगा, एल्डिहाइड को किसमें चेंज करेगा बेटा, एसिड में, वेरी गुड। तो ये हो जाएगा सी, यहां क्या होगा सी ओ ओ एच, ठीक है। मूल क्वेश्चन पे आते हैं, हम्म, क्या बनाना अपने को, थ्री ऑक्सोहेक्सेन डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, इसका नाम लिख ले, देखते हैं, one two three four five six, चूक गए, ये आंसर नहीं होगा क्योंकि यहां क्या बना है, two oxo hexane one six di carboxylic acid, मतलब हेक्सेन डाई कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये आंसर नहीं है। क्लियर, फर्स्ट वाला ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट आ जाओ, सेकंड क्या है, ये है ठीक है, फिर वही काम करते हैं, O three Z N H two O, C H O C H O. बोलो बेटा, अब इसका टॉलरेंस एजेंट, यहां भी मामला चूक ही गया, वही चीज बन रही है, वही चीज बन रही है, ये भी आंसर नहीं है। फिर मूल क्वेश्चन पे आते हैं, थर्ड, यहां तोड़ दिया ओ और ओ, तो यहां क्या बन जाएगा, देखो इसमें तो ये बन जाएगा, यही तो बन जाएगा, और C H two O C H two O बाहर, तो ये भी आंसर नहीं है। फोर्थ पे आते हैं, इसको मिटाया, फोर्थ वाला क्या है, ठीक है, और यहाँ ये है, चलो आओ देखते हैं, यहाँ क्या हो गया, O three Z N H two O. बोलो बेटा, तो ये हो गया C H O C double bond O C H O, ये हुआ। अब इसकी किसके साथ, टॉलेन रिएजेंट, यही है, नंबरिंग कर लो, one two three four five six, आ गया क्या, three oxo hexane di carboxylic acid, इसलिए यही क्या हो गया आंसर। आराम से देखो, कोई जल्दीबाजी नहीं है अपने, क्योंकि ये क्वेश्चन सब रिपीट होंगे, ये सब कॉन्सेप्चुअल ठीक ठाक क्वेश्चन है। तो अपने मूल पे आते हैं, आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ। कुछ नहीं करना, ये जो पूरे दे रखी है हमने एक्स ए ऑप्शन में चले गए, कर लिया, और थोड़ा तुम तेज भी आ जाएगा तुम्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ इसके बारे में बात करते हैं। एल्काइन की सबसे फेमस रिएक्शन है, और ये क्या है, खुसरोव रिएक्शन, और यही एक रिएक्शन है जो कौन सी है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्या देगा ये, मार्कोनिकॉफ रूल से, ठीक है। तो हम रिएक्शन लिख देते हैं पहले, C H three C H C H three C triple bond C H, यही है। किसके साथ रिएक्शन कर रहे हैं अपने, H G plus two dilute H two S O four, यही है। कौन सी रिएक्शन होगी, मार्कोनिकॉफ, मार्कोनिकॉफ होगी तो C H three C H C H three, बोलो बेटा सही है, C O H double bond C H two, ऊपर लिख देते हैं, जगह बचेगा, ठीक है। अब क्या हो गया, टोटोमराइज क्या बन गया, C S three C H C S three C O C S three. ये तो पहला एटम। इसके बारे में बात ध्यान से सुन लो, कौन सी रिएक्शन है, खुसरोव रिएक्शन। ये कौन सी रिएक्शन होती है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, इसमें कोई रीअरेंजमेंट नहीं होता है, ठीक है। फिर मूल क्वेश्चन पे आते हैं, आगे दे रखा है आपका C two H five M G B R, C two H five M G B R, फिर दे रखा है concentrate H two S O four. चलो यहाँ क्या हो गया, माइनस और यहाँ प्लस, तो ये बन गया C S three C H C S three C O M G B R C S three, और यहाँ क्या हो गया सी टू एच फाइव। बोलो सही है। अब यहाँ क्या हो गया, H plus O H minus minus और ये प्लस, क्या बन गया C S three C H C S three C O H C S three C two H five. बोलो इतने तक हो गया। फिर मूल क्वेश्चन पे आते हैं, आगे क्या क्या रखा है, concentrate H two S O four heat. अब इस पर क्या करोगे, H plus, तो H plus ले जाओगे तो C S three C H C S three C O H two plus C S three C two H five. यहाँ से एच टू निकाल दिया, यहाँ से क्या किया, एच टू निकाल दिया, तो ये बन गया C S three C H C S three C plus C S three C two H five. ठीक है, कैसा है ये, टू डिग्री। देखो इसमें थ्री और टू फाइव अल्फा हाइड्रोजन है, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, C S three C C S three plus C H C S three C two H five. ठीक है, अब क्या करोगे, minus H plus C S three C C S three double bond C C two H five, और यहाँ क्या हो गया सी एस थ्री। देख लो इसको पूरा, हम चाहते हैं यहीं से भी निकाल लेते तो आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर वही रहता है। लेकिन एक बार अपनों ने क्यों यहाँ पे रीअरेंजमेंट किया है, क्योंकि three to five alpha hydrogen है, इधर जाता तो कितने अल्फा हाइड्रोजन होते हैं, सिक्स। कहीं आपसे मान लो क्वेश्चन दे के इंटरमीडिएट वगैरह कुछ पूछ ले, इसलिए ऐसा हमने किया है। देख लो भाई पूरा देख लिया क्वेश्चन पूरा सॉल्व किया हमने, इसलिए एक बच्चे बेटा JEE मेन बच्चा तो इसको कर ही लिया होगा, NEET के बच्चे इसको एक एक को स्टेप वाइज, क्योंकि ये सीधे एनटीए टिका देगा। ठीक है, तो मूल क्वेश्चन पे आते हैं।
कौन सा आंसर हुआ? ये तो मिटा दे, ये तो पॉज करके देख लिया सबने, देख लिया ना। अब इसको मिटाते हैं, मूल क्वेश्चन पे आते हैं। आंसर कौन सा था? फर्स्ट। बोलो। अब आ जाते हैं 23 नंबर पे, बहुत शानदार क्वेश्चन 23। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कौन सा अधिकतम उत्पाद देता है? क्वेश्चन में थोड़ा सा इसे अच्छा बनाने की कोशिश की है। Which of these will produce the highest yield in the Friedel Craft. अगर देगा ऐसा कह देता तो क्वेश्चन में थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी आ जाती, लेकिन हाईएस्ट कह दिया इसलिए आते हैं बात करते हैं। ये तो क्या है, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप, तो ये नहीं देगा, ये नहीं देता है। एनसीईआरटी की बात सुन लो, नाइट्रोबेंजीन फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता है, वो किसकी तरह काम करेगा, act as a solvent. Aniline Friedel Craft reaction नहीं देता, एनसीईआरटी की बात है, हम एक्सिस वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं अभी। Aniline generally Friedel Craft reaction नहीं देता है क्योंकि ये एल सी एल थ्री के साथ क्या करेगा, कॉम्प्लेक्स बना देगा, डीएक्टिवेटिंग। क्लोरोबेंजीन देता है, फिनॉल भी देता है लेकिन एक्सेस में। फिनॉल क्या होगा, इट रिएक्ट एक्सेस जब दिया होगा तो, तो हमें इसमें सबसे Best कौन सा है, ये एनसीईआरटी से उठा के दिए। देखो हर चैप्टर के पीछे छह सात इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दे रखी होगी। जनरली कौन कौन सी, concentrate H N O three H two S O four की दे रखी होगी। गौर करना बेटा, NEET JEE मेन दोनों जो लोग एग्जाम देने वाले हैं जस्ट, वो देखो जो एनसीईआरटी से उसी को अगर कोई बच्चा नहीं भी जानता ना, यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन हो तो फिनॉल वाली रिएक्शन नहीं लिखी उसमें, देखोगे तो नहीं लिखी है। क्लोरोबेंजीन के साथ देखो C S three C L A L C L three की रिएक्शन लिख रखी है, ठीक है। नाइट्रोबेंजीन बेंजोइक एसिड के साथ नहीं रख सकते, तो सब में लास्ट में जिसके साथ नहीं होनी है वो नहीं लिखी है उसने, नहीं तो लिखी है उसने। तो क्लोरोबेंजीन के साथ फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन देगा, और ये भी दे सकता है लेकिन ये एक्सिस में। तो हमें क्या क्वेश्चन दिया है, कौन सा अधिकतम उत्पाद, तो मैक्सिमम यील्ड किसकी होगी, थर्ड वाले ऑप्शन की। सीधे आ सकते हैं बेटा क्वेश्चन, और इस पे हाँ बात कर लें, कई कोचिंग ने इसको कभी ये जब आने के पहले किसी ने उसको दिया था, किसी ने इसको बाद में एनटीए ने इसी को प्रेफरेंस दिया था, ठीक है ना, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। हाँ, और, और जो है कोई फॉरेन राइटर की बुक वगैरह उठाओगे तो उसमें लिखा होता है फिनॉल देगा लेकिन एक्सेस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझ गए बात, तो आंसर ध्यान रखना कौन सा होगा, क्लोरोबेंजीन, ठीक है। चलें आगे, चलो 24, very good. Consider the following reaction, निम्नलिखित अभिक्रिया विचार कीजिए। The mass percentage of carbon in A is, A में कार्बन की, कार्बन की संगति परसेंटेज पूछ रखा है, ठीक है। तो हम तो कहते हैं क्वेश्चन को इसको तुम बैक से करो, ठीक है ना। कह रहा है two methyl two butene, two methyl टू ब्यूटीन, यही तो है, टू मिथाइल टू ब्यूटीन। क्या हुआ होगा, क्या हुआ होगा, ये बनते हुए जब यहाँ पे सी यू से ये बना होगा तो क्या हुआ होगा बताओ। सी यू क्या एच टू ओ, ठीक है, C U five seventy three kelvin, catalytic oxidation. हम बार बार ये चीज़ जोर दे रहे हैं और इस चीज़ को दिखा रहे हैं क्योंकि बेटे एनसीईआरटी पढ़ना शुरू करो, पढ़ना शुरू कर दिया है पता है हमें, लेकिन उसको थोड़ा सा रिवाइज करो एक बार। अब यहाँ क्या होगा, सी एस थ्री होगा, सी होगा, सी एस थ्री होगा, इसको नीचे कर लें, चलो ऐसे लिख देते हैं, सी एस थ्री होगा, इसको यहाँ से कर लेते हैं सी सी एस थ्री, ठीक है, तो सी एस थ्री होगा, सी एस थ्री होगा, और यहाँ क्या होगा ओ एच, और यहाँ क्या होगा C S two C S three. बोलो अब यहाँ पे नहीं हो सकता ये, ये मुद्दा कहाँ होगा, यहाँ पे ओ एच, एच टू निकालना ना, तो C H C H C S three C S three और यहाँ क्या हो गया ओ एच। बोलो इसमें कोई दिक्कत? फिर कह रहा है आगे C S three M G B R के साथ रिएक्शन पे ये बन रहा है, ठीक है, तो C S three M G B R मतलब यहाँ पे C S three M G B R देखना, तो यहाँ पे होगा C S three C O C H two C S three, ये सही था, ठीक है ना, यहीं पे कर दो, ये तो रहने दो, ये सी एस टू और यहाँ पे रुको पूरा मिटा दे, यहाँ पे C S three C O H, क्योंकि सी एस थ्री के एक्स्ट्रा आ रहा है, C S two C S three, नहीं तो कहाँ से आएगा। अब देखो, अब यहाँ हाइड्रोलिसिस है, अब ये सीक्वेंस देखो, अब यहाँ से तुम अच्छे से पकड़ पाओगे। हमने बैक से आए, डबल बॉन्ड था, क्या हुआ होगा दिमाग से ऐसे सोचना है, डबल बॉन्ड था, ओ एच होगा, ठीक है। फिर आगे जैसे बैक हुए हम तो एक सी एस थ्री एक्स्ट्रा आ रहा है इसमें, तो वो सी एस थ्री एक्स्ट्रा कहाँ से आएगा, इसके साथ कीटोन के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करी होगी तो एक सी एस थ्री आ गया, ये हो गया। बोलो अब ये कंपाउंड हो गया। अब चाहो तो आप इधर से भी जा सकते हो, देख लो यहां बात समझ रहे हो, ये था OH लाए, H2 निकला इसका काम, और यहां OH तो डबल बॉन्ड होगा और एक सी एस थ्री एक्स्ट्रा आ गई, तो C S three C O C S two. अब molar mass, molar mass A का कितने हैं, 48, 16, 3, 2, 3, टोटल कितने हो गए 72। ए का मोलर मास कितना हो गया 72। मोलर मास ऑफ ये कंपाउंड का हो गया, ठीक है ना, कार्बन इन ए। तो अब कार्बन का कितना होगा, कितने कार्बन है इसमें 4, कितना आ गया 48, ठीक है ना। अब परसेंटेज ऑफ कार्बन पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा 48 अपॉन 72 इंटू 100, ठीक है ना। इसको क्या हो जाएगा 66.6%। बोलो कोई दिक्कत इसमें? यहां से बात हमने टू मिथाइल टू ब्यूटीन है तो न्यूमेरिक रिस्पॉन्स का क्वेश्चन था तो अच्छा होना ही है। Two methyl two butene, two methyl two butene लिखा, यहीं पे क्या लगा दिया OH। हमने एक बार तुम्हारे सामने किया, एक बार यहां OH लगा के एक बार यहां। यहां जब OH हमने लगाया था तो हमारे दिमाग में आगे जब CH3 दिखा तो CH3 कहां से आएगी एक्स्ट्रा, तो हम तुरंत आ गए इधर आ गए। फिर यहां पे क्या कर दिया सी डबल बॉन्ड ओ। ये बात समझो, इतनी चीज आप बैक में जाने की अगर जो हो रहा है काम तो अच्छा है समझो, ठीक है। हमने यहां भी लगा के देखा था तो लेकिन आगे फिर सी एच थ्री एक्स्ट्रा नहीं आ पाता, ठीक है। बोलो अब इसका परसेंटेज कितना आ गया 60। पहले इसको पॉज करके देख लो। ए का पूरा 72, मोलर मास इसका मॉलिक्यूलर वेट 48, फिर परसेंटेज ऑफ कार्बन निकाल लिया 48 अपॉन 72 इंटू 100, ठीक है। बोलो सही है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी शानदार, ये भी एनसीईआरटी का है, हम दिखा रहे हैं कहां से है। अब देखो यहाँ पे बहुत शानदार चीज है। अगर टॉलवीन लेते हैं, देखो इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। सिंपल टॉलवीन है, इस बात को देखना हमने कहां से इसको कनेक्ट किया एनसीईआरटी ने। बहुत शानदार क्वेश्चन, ये बहुत अच्छे अच्छे बच्चे द्वारा ये गलत हुआ क्वेश्चन है और बहुत सिंपल नॉर्मल एवरेज ट्वेल्थ के बच्चे का सही हुआ क्वेश्चन है। अब यहां लिख दिया Cl2, ठीक है, तो कोई बच्चा ये लिख दिया CH2Cl और आगे देखा H2O CH2OS, तो गलत है ये? बिल्कुल नहीं गलत है, सही है। किसी ने ये लिख दिया CHCl2 H2O CHOH OH, यहां से H2O CHO, गलत है ये? बिल्कुल नहीं गलत है। किसी ने ये कर दिया Cl2 axis लिख दिया, तो ये क्या हो जाएगा, C C L three H two O. देखना हम क्या कहना चाह रहे हैं आपसे, C O H O H O H H two O निकल गया, क्या बन गया, सी ओ ओ एच। तो ये भी बन सकता है, ये भी बन सकता है, ये भी बन सकता है। देखो क्योंकि उसने ये तो पहले देख लो, पहले इसको पॉज करके देख लिया। अगर हमें एक मोल दे रखा होता तो हम आराम से वो बनाते, दो मोल दे रखा होता तो ये बनाते, और तीन मोल दे रखा होता है एक्सेस में तो ये बनाते। ये तो बहुत साफ सुथरा क्वेश्चन हो जाता है, किसी से कोई लफड़ा नहीं होता, आराम से क्वेश्चन टिक करके आप चले जाते हैं। लेकिन क्वेश्चन में देखो क्या किया उसने, ये तो इसका तो कोई लेना देना है नहीं, बेंजीन से Cl है तो नहीं होगा। अब यहाँ C L two H new, कुछ नहीं पता क्या दे रखा है, एक मोल है कि दो मोल है कि तीन मोल है, कुछ नहीं पता। कोई बच्चा दिमाग लगाएगा तो एक मोल से काम करके चला आएगा, वैसे उसका गलत हो जाएगा क्वेश्चन। क्यों गलत होगा? क्योंकि उसने एनसीईआरटी, बस यही है, उसने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है। जैसे आप कार्बोनिल कंपाउंड का चैप्टर निकालोगे और सुन लो, वहां एक लाइन होगी टोलवीन से एल्डिहाइड कीटोन बनाने वाली, टोलवीन से, तो वहां लिखा होगा क्लोरिनेशन, एक मोल लिखा होगा टोलवीन से। ये तो उसने एक्स्ट्रा जोड़ दिया, इतना तो JEE मेन करेगा यार, आईआईटी का एग्जाम है तो इतना तो करेगा, तो ये तो नहीं था उसमें, इतना ही। तो टोलवीन है C L two H nu, और फिर उसने टोलवीन की C L two H nu के साथ दो बार क्लोरिनेशन कराई है, और फिर एच टू ओ किया है, और क्या बना दिया है, बेंजल्डिहाइड। देखो रो, रोए खड़े होंगे अगर तुम्हें चीजों को देखो कि यार कैसे क्वेश्चन इसने बनाया, तो उसने एक लाइन सिर्फ लिखी एनसीईआरटी ने, it is commercial method of formation of benzaldehyde, it is commercial method of formation of benzaldehyde, यही बात कही उसने, और उसी पे आंसर हो गया। मतलब C L two H nu होगा तो आप क्या करोगे, ये दिया हो चाहे ना दिया हो, अगर दिया है तो सी एल कर देना, अगर नहीं दिया हो क्वेश्चन में तो यहाँ सी एल टू और क्या हो गया एच टू ओ, हीट दे रखा है तो यहाँ क्या हो गया C H O H O H C L, यहां से क्या निकाल दोगे H two O C H O C L. कुछ बच्चे जब एग्जाम दे के आए थे तो उन्होंने कहा था कि सर यार तो बहुत सही बहुत सटीक क्वेश्चन बनाते हैं एनटीए वाले, कि इतनी इस लाइन से उठाए इस क्वेश्चन को, और ये बहुत सारे लोगों का गलत था, ठीक है ना। तो टोलवीन है, क्यों दो बार क्लोरिनेशन की, एक बार या तीन बार क्यों नहीं की, क्योंकि बच्चा एक दो बार तो कोई सोचेगा नहीं, लेकिन ये क्या है, कमर्शियल मेथड है, इसलिए बेंजल्डिहाइड बनाने का। तो जब भी टोलवीन की क्लोरिनेशन करी जाएगी हाइड्रोलिसिस, अब ये क्वेश्चन ये हटा दे तुम्हें दे दे, तो आप क्या बनाना बेंजल्डिहाइड, क्योंकि ये भी ऑप्शन में है और ये भी ऑप्शन में, देख लो, देख रहे हो ना, तो आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट, बोलो, ठीक है।
तो ये Hydrocarbon जितने 2019-20 में जो भी आए थे Hydrocarbon एक जगह आपको क्वेश्चन करा दिए गए। ठीक है बेटा, अब आप इस क्वेश्चन को आराम से पॉज कर करके इसको देखना। Solution इसलिए जानबूझ के हमने पूरा किया है कि आप बच्चे हमारे थोड़ा भी परेशान ना हो। और बेटा समय थोड़ा सा विपरीत परिस्थितियों में है, इसलिए पढ़ाई पे विशेष ध्यान दो, अपना इधर उधर नहीं घूमना है, घर पे बैठो, मम्मी पापा के पास कोई परेशानी हो तो उनसे शेयर करो, आराम से इधर उधर नहीं कर, न्यूज़ वगैरह नहीं देखनी है आपको, कोरोना ये हो गया, एग्ज़ाम ये टल गया, कुछ नहीं, आपको यहाँ से मटेरियल जा ही रहे हैं, आप उसको करो। ठीक है बेटा, तो अच्छा करोगे तो इसको पूरा वीडियो आप देखना और कोशिश करना पेन कॉपी लेके क्वेश्चन साथ साथ चलो, पहले थोड़ा हमसे आगे ही चलो, उसके बाद क्वेश्चन उसमें मिलाओ। कोई दिक्कत हो तो संपर्क करें। Thank you, best of luck.